जय हिंद मेरे प्यारे साथियों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel B K study point education में। तो देखिए स्टूडेंट, आज की वीडियो में हम बात करेंगे इंजीनियर के बारे में। इंजीनियर कहते किसे हैं? भैया हमने बारहवीं तो कंप्लीट कर लिया, अब हमें यानी कि इंजीनियर बनना है, बट इंजीनियर कहते किसे हैं, इंजीनियर क्यों बनना है, इंजीनियर किस लिए बनना है, ठीक है, सब कुछ इस वीडियो में क्लियर करेंगे कि इंजीनियर कहते किसे हैं और कैसे हम इंजीनियर बन सकते हैं। अच्छा इंजीनियर बनने के लिए कुछ आपको स्टेप फॉलो करने पड़ते हैं। तो सो आज की वीडियो में हम कंप्लीट डाउट क्लियर करेंगे, इंजीनियर कहते किसे हैं, इंजीनियर कैसे बनना है और इंजीनियर कितने प्रकार के होते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले देखिए स्टूडेंट, हमें पता होना चाहिए कि दुनिया भर में यानी कि काफ़ी स्टूडेंट चाहते हैं कि हम इंजीनियर बने, डॉक्टर बने और कुछ चाहते हैं हम बैंक मैनेजर बने, बट सभी ज़्यादातर स्टूडेंटों का डॉक्टर और इंजीनियर पर फोकस रहता है। ठीक है, जैसे कि कुछ स्टूडेंट तो सोचते हैं हमें ये डॉक्टर ही बनना है, कुछ स्टूडेंट सोचते हैं मुझे इंजीनियर ही बनना है। ठीक है, इस तरीके से सोचते हैं। बट यानी कि ज़्यादातर स्कोप का का है इस टाइम इंजीनियर्स और डॉक्टर का। सो देखिए दुनिया भर में सभी अभ्यर्थी पढ़ाई करते समय अपना एक ड्रीम लेकर चलते हैं, अपना एक लक्ष्य पर निर्धारित करते हैं, जिसमें कुछ अभ्यर्थी यानी कि डॉक्टर बनने का सपना देखते हैं तो कुछ बैंक मैनेजर, और जिसमें कुछ अभ्यर्थी ऐसे होते हैं जिनका सपना बनने इंजीनियर बनने का होता है। ठीक है, जिनका सपना इंजीनियर बनने का होता है। इंजीनियर बनने के लिए अभ्यर्थी को बारहवीं में सफलता प्राप्त करने के बाद से ही इंजीनियर बनने की तैयारी शुरू कर देनी होती है। यानी कि हमने भैया बारहवां तो पास कर लिया, अब क्या तैयारी कर दी, शुरू कर दी हमने तैयारी इंजीनियर बनने की। इंजीनियर बनने के लिए हमें यानी या तो पॉलिटेक्निक करना पड़ेगा, यानी कि डिप्लोमा करना पड़ेगा, या बीटेक करना पड़ेगा, या अदर कोई नया डिप्लोमा करना पड़ेगा। सो इंजीनियर, क्योंकि इंजीनियर का कोर्स कितने दिन का होता है, तीन या चार साल का, तीन या चार साल का होता है भैया इंजीनियर का कोर्स। ठीक है, इसमें तीन या चार साल लगते हैं इंजीनियर बनने में। तो अभ्यर्थी यानी कि इसमें बहुत ही मेहनत करनी पड़ती है, जिसके बाद ही अभ्यर्थी अपने इस लक्ष्य तक पहुंचने में सफल हो सकते हैं। यह एक बहुत ही बड़ा पद होता है, यह एक बहुत ही बड़ा पद होता है जिसमें अभ्यर्थी को बहुत अधिक जानकारी के साथ साथ सैलरी भी अच्छी प्राप्त यानी प्रदान की जाती है। यदि आप इंजीनियर बनने का विषय में जानना चाहते हैं तो हम तो यहाँ पर आपको engineer kise kahate Hain, कैसे इंजीनियर बने, ठीक है, सब कुछ यानी कि देखते हैं। तो इंजीनियर का क्या होता है, देखिए स्टूडेंट, इंजीनियर यानी कि जो व्यक्ति किसी वस्तु का आविष्कार करे, जो व्यक्ति किसी वस्तु का आविष्कार करे, यानी कि कोई भी एक वस्तु है उसको नए तरीके से बनाए, ठीक है, डिजाइन बनाए या मशीन टेस्ट करे, अलग अलग प्रयोग करके कई नई वस्तु का आविष्कार करके सफलता प्राप्त कर लें, ठीक है, जैसे कोई भी व्यक्ति है कि एक मुझे पेन बनाना है, तो भैया एक नए तरीके से पेन को, पेन तो काफ़ी सारे चले हैं बट नए तरीके से डेवलप करे, ठीक है, तो उसको यानी कि एक इंजीनियर्स का मोड़ देते हैं कि ये भाई इंजीनियर है। ठीक है, इस तरीके से जो अभ्यर्थी इंजीनियर बनने का सपना देखते हैं उसे उसे इंजीनियर की पढ़ाई करनी होती है, जिसके लिए अभ्यर्थी को कम से कम तीन चार तीन साल का डिप्लोमा या डिग्री प्राप्त करना ज़रूरी होता है, क्योंकि इन डिग्रियों के बिना अभ्यर्थी एक इंजीनियर नहीं बन सकता। किसी नई चीज़ का निर्माण करने वाले व्यक्ति को ही हम इंजीनियर कहते हैं। अब इंजीनियर भैया होते कितने प्रकार के हैं, इंजीनियर कितने प्रकार के होते हैं? इंजीनियर के कई पार्ट होते हैं जिसमें अभ्यर्थी अलग अलग डिपार्ट के इंजीनियर बनते हैं, क्योंकि कुछ अभ्यर्थी कंप्यूटर में रुचि रखते हैं तो कुछ अभ्यर्थी साइंस से इंजीनियर कर, करके अपना भविष्य कंप्यूटर के क्षेत्र में बनाने के लिए पढ़ाई करते हैं। इसके साथ साथ ही इसके साथ ही इंजीनियर के अंतर्गत और भी कई पार्ट्स होते हैं जिस जिनके लिए पढ़ाई करके अभ्यर्थी के इंजीनियर बन सकता है, यानी कि अभ्यर्थी के को इंजीनियर कह सकते हैं, जो किस प्रकार हैं। जैसे टाइप ऑफ मैकेनिकल इंजीनियर, भैया type of mechanical engineer, mechanical engineer के टाइप कितने हैं, तो मैकेनिकल इंजीनियर के टाइप कितने हैं देख लेते हैं। सबसे पहले टाइप है बायोमेडिकल, बायोमेडिकल इंजीनियर डिग्री। इसमें क्या भैया, बायोमेडिकल यानी मेडिकल की ज्योग्राफी होती है टोटल, तो उसको यानी कि बायोमेडिकल इंजीनियरिंग डिग्री कहते हैं। एंड थर्ड नंबर पे है बायोमैकेनिकल, बायोमैकेनिकल इंजीनियर डिग्री, ये भी एक तरह से बहुत ही अच्छी डिग्री है बायोमैकेनिकल। एंड थर्ड नंबर पे है ऑटोमेटिव, जिसमें कि आपकी मोटर वगैरह इस टाइप से यानी कि आती हैं, तो इसको कहते हैं automotive, automotive engineering degree. Okay, and next है mechanical engineer degree. Mechanical engineer degree यानी कि ज़्यादातर जो विलेज से बिलोंग करते हैं स्टूडेंट, जो विलेज से बिलोंग करते हैं वो तो ज़्यादातर मैकेनिकल पे ही डिपेंड रहते हैं कि भैया मुझे तो मैकेनिकल ही करना है। बट मैकेनिकल का यानी कि ज़्यादातर स्टूडेंट जो है इस टाइम मैकेनिकल से हैं। इस टाइम का अगर आपको स्कोप बताया जाए कि अधिकतर जो स्टूडेंट हैं वो मैकेनिकल से ही डिग्री करे हुए हैं। एंड जो यानी कि सिटी से यानी बिलोंग करते हैं, शहर किसी शहर से बिलोंग करते हैं, तो वो काय पे फोकस करते हैं ज़्यादातर कंप्यूटर साइंस पर। ठीक है, तो इसीलिए भैया अपने सोच समझ के ट्रेड चुनिएगा। And aero aeroscape scape engineer degree and fifth number की ये है, ठीक है, एरोस्केप इंजीनियर डिग्री। तो भैया ये पांच डिग्री हैं जो कि मैकेनिकल इंजीनियर की डिग्री हैं। ठीक है, एंड अदर भी हैं जैसे सिविल की हो गई और इलेक्ट्रिकल की हो गई, ये भी काफ़ी सारी डिग्रियां हैं और भी, बट ये जो है टाइप ऑफ मैकेनिकल हैं। सो अपनी डिग्री यानी कि अपनी ट्रेड अच्छे तरीके से चुनिएगा। ये ना करें कि हाँ मुझे मैकेनिकली बनना है या मुझे इलेक्ट्रिकली बनना है या कंप्यूटर साइंस में जाना है, जिसमें आपका यानी कि अच्छा सहयोग हो, जिसे अच्छे तरीके से जानते हैं, तो उसी पर आप फोकस करिएगा कि हाँ भैया मैं इसके बारे में अच्छे तरीके से जानता हूँ, इसलिए मुझे ये ट्रेड लेनी है। सो आज की वीडियो में इतना ही। तो best of luck all over student, thank you.